मूवी की सुरुवात में हम एक साइंटिस्ट को देखते हैं जिसका नाम सेबेस्टिन होता है और इस वेग्यानिक ने पिछले चार सालों की कड़ी महनत से एक ऐसी दवाई बनाई है जिसको इंजेक्ट करके किसी भी जीवित प्राने को गाइब किया जा सकता है लेकिन अभी से वो गाइब हूई चीवित चीजों को फिर सी वीजिबल कर साथ है दरशल उसने जब अपनी पहली गायब करने वाई दवाय बनेटी तो इसने टेश्ट करने के लिए कहीं सारे जानवरों को गाइब किया था और अब वो उन सब को फिर से विजिबल करने के लिए अपने दोस्त मैथ्यू लिंडा और सभी दोस्तों को लैब में बुलाता है अब इस सभी इजबेल नाम के गाइब हुई गोरिला को बड़ी मुस्किल से बेहुस करता है और उसे पकड़ कर बैड पर बांद देता है अब सेवेश्टिन अपने बनाई हुई दोबा को उसकी बोड़ी में इंजेक्ट करता है ताकि वो गोरिला फिर से विजिबल हो सके लेकिन दोबा के कारण उस गोरिला को बहुत ज्यादा दिकत होने लगती है और हार्ट बीट लगातार बढ़ने लगती है जिससे उन सभी को लगता है कि अब इजाबैल नहीं बचने वाली और इसलिए वो उसे जटका देते हैं और धीरे धीरे उसकी हार्ट बीट इस्टेबल होने लगती है इसके बाद धिरी धिरी उसकी पूरी बोटी विजिबल हो जाती हैं और अपने एक्सपरिमेंट को सफल होता देख वो सभी खुसी से जुमोड़ता है उनकी पूरी टेम की बरसों के मेहनत आके रंग ले आती है असल में यहाँ पर होने वाले सभी एक्सपरिमेंट आर्मी के लिए किया जा रहे थे आर्मी ने ही सेबेश्टिन को इन्विजिबल करने वाली दवा बनाने को कहा था ताकि यूएस आर्मी अपने डिफेंस सिस्टम को और ज्यादा मजबूत बना सके अब सेबेश्टिन के आर्मी ऑफिसर के साथ मिटिंग होती है मगर उस मिटिंग में वो जोट बोलता है और कहता है कि मैंने इन्विजिबल होने की दवा तो बना ली है मगर अभी तक उसका तोड़ नहीं मिला है और मैं अभी उस पर काम कर रहा हूँ मुझे बस कुछ और वक्त चाहिए उसमें मिलिटरी ऑफिसर कहता है कि हम तुमें पहले ही बहुत ज़्यादा वक्त दे चुक है और इससे ज़्यादा वक्त लगाना केवल समय की बरबादी है अब तुमार पास बहुत कम वक्त है दरसल सेबेस्टिन इस रिसर्च का क्रेडिट खुद लेना चाहता है और ये थियोरी डायरेक्ट पब्लिक के सामने रखना चाहता है अगर ये मिलिटरी ऑफिसर को बता देता है तो वो उस फुडियो को एक सिक्रेट बना कर रख लेते और इस दवाई का सबसे पहला टेस्ट मैं खुद फर करूंगा अब इसके बाद लेंडा और मैथ्यों अपनी टीम के साथ इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते वे सेबेस्टिन को दवाई इंजेक्ट कर देते हैं जिसकी वज़े से उसे बहुत तकलिफ होती है और जब सबी लाइट्स को आफ किया जाता है तो वो पूरी तरह से इश्टेबल हो जाता है उसका मैडिकल चेक अप किया जाता है जिसमें उसकी सारी टेस्ट के लिए राते हैं रिसर्च टीम में काम करने वाली लड़कों को काफी अजीब लगने लगता है जिसे धीरी धीरी उसकी बोड़ी फार्ट से दिखने लगता है मगर इस बार उसी इतना ज्यादा पैन होता है कि वो मरते मरते बचता है फिलाल वो सब सीबेस्टिन को विजिबल नहीं कर पाता है ताकि वो सब गोद देख सके अब उसी गाईबुई 10 दिन हो चुके हैं और सीबेस्टिन अपने इस रूप में बहुत ज़्यादा परेसान हो चुका है क्योंकि इन्विजिबल होने के बाद उसे ठीक सी नीन भी नहीं आती है धीरे धीरे उसकी दिमागे हालत भी खराब होने लगती है इसलिए सीबेस्टिन इस मौके पर अपना प्यार जताने के बारे में सोचता है और वे अपना मास्क निकाल कर उस लड़की की डॉर बैल बजाता है जब दर्वाजा खोती हैं तो सामने उसे कोई नजर नहीं आता है और मौका पाकर सीबेस्टिन घर के अंदर घुशाता है बाद में उस लड़की का रैप कर देता है दूसरी और लिंडा सीबेस्टिन के घर आती हैं जहां पर उसका उत्रा हुआ मास्क दे कर वो काफी फरेसान हो जाती है और बाद में वो आफस लैब में आ जाती है जहां पर सभी लोग कहता है कि जब तक सीबेस्टिन गाइब हैं वो हर किसी के लिए एक खत्रा है उसी वक्त सीबेस्टिन वहाँ पर आ जाता है क्योंकि वो सभी उसके ठरकेपन से अच्छी तरह से वाकिफ होते है और इसलिए वो उस पर नजर रखने के लिए थर्मल कैमरा का यूज करते है मगर सीबेस्टिन के ये बात पता चल जाती है और वो कैमरा में छेट-छाड कर उसमें अपनी पूरानी रिकॉर्डिंग चला देता है और खुद रूम से निकल कर सीधा लिंडा के घर जाता है जहां पर उसे पता चलता है कि लिंडा का अफ़ेर मैठ्यू के साथ होता है क्योंकि लिंडा सीबेस्टिन की एक्स गर्लफेंड होती है और इसी गुसे में वो उसके कमरे की खिड़की के काच को तोड़ देता है लिंडा बाहर देखती है तो उसे वहाँ पर कोई नहीं मिलता है और उसे सीबेस्टिन फर सक होने लगता है और वो लैब में फॉन करके पूछती है तो वो आदमी कहता है कि सिबेश्टेन अपने रूम के अंदर ही है लेकिन उसे नहीं पता होता है कि वो जिसे देख रहा है वो एक पुरानी रिकॉर्डिंग है अब सिबेश्टेन अपने रूम में वापस आता है और गुसे में होने के कारण वो एक इन्विजिबल कुटे को मार देता है नेक्स्ट मौनिंग जब वहाँ की अनिमल डॉक्टरों सभी इन्विजिबल जानूरों को खाना खिलाने के लिए आती है तो उसे खुटा मरावा मिलता है और इस चीज के लिए वो सिबेश्टेन से पूछती है तो वो कहता है कि मुझे इस बारे में कुछ भी नहीं बता है लेकिन वो सर्वी कनफर्म करने के लिए पीछे की रिकॉर्डिंग देखता है मगर उन्हें कुछ भी नहीं मिलता है उसी रात सिबेश्टेन फिर से लिंडा के गर जाता है जहां पर लिंडा को सक हो जाता है कि कोई न कोई तो उसके रूम में जरूर है और इसलिए वो लैब में जाकर सीबेश्टिन के बैड को चेक करती हैं तब उसी पता चल जाता है कि सीबेश्टिन हम सब को बेगुफ बना रहा है और इसलिए वो अपनी टीम के साथ फेशला करती हैं कि इस घटना के बारे में प्रोजेक्ट के हैड डॉक्टर क्रेमर को बताईगी अब लिंडा और मैट डॉक्टर के पास जाकर उसी सब कुछ बता देते हैं जिस बात से गुसा होकर क्रेमर उन दोनों को प्रोजेक्ट से रिमूव कर देता है और इस बात की जानकारी ओफिसर्स को देने के लिए फॉन करता है मगर उसका फॉन खराब होता है दरहसल तब तक सीबेस्टियन को इस खबर की भ़नक लग जाती हैं और वो वहाँ पर आ जाता है वही पर वो डॉक्टर क्रेमर को स्वीमिंग पूल में डूबकर मार देता है नेक्स्ट मौर्निंग सीबेस्टेन लेब में पहुंचता है जहां पर लिंडा डॉक्टर क्रेमर के फोन का इंजार कर रहे थी क्योंकि आज इस इन्विजिबल प्रोजेक्ट को लेकर खास मिटिंग होने वाले थी लेकिन जब काफी देर बाद भी फोन नहीं आता है तो वो क्रेमर को फोन करती है तब उससे पता चलता है कि लाश्ट नाइट पानी में डोबने से क्रेमर की मोत हो चुकी है इस खबर को सुनकर लेंडा फिशला करती है कि वो इस प्रोजेक्ट के बारे में सब को बता देगी क्योंकि अभी तक सीबेश्टेन की गाइब होने की खबर सिर्फ उस लैब के लोगों तक ही थी जालता है और अब वो लोग समझ जाता है कि सीबेश्टेन हम सब को मारना चाता है ताकि उसका सीक्रेट लेक ना हो अब वो लोग लैब में लगे एक ट्रैकिंग मैप की मदद से उसकी लौकरसन का पता लगा लेते हैं और अब उसे पकड़ने के लिए दो लोग वहाँ पर जाने को तैयार होता हैं मैथ्यो और कार्टर वहाँ पर जाता हैं मगर सीबेश्टेन कार्टर को घायल कर देता हैं मैथ्यो उस पर फारिंग करता हैं मगर वो किसी तरह वहाँ से बच निकलता हैं कार्टर का बहुत सारा को उसके लिए बलट लाने के लिए भेजता है लेकिन सीबेस्टियन सारा पर अटेक कर उसे मार देता है दूसरी और बलट ने मिलने से काठर भी मारा जाता है अब इस लैब में सिर्फ तीन ही विजिबल लोग बचे थे लिंडा मैथ्यों और फैंक अब वो लोग सारा की मोट से अंजान होता है और उसे ढूंडने के लिए जाता है जहां पर एक फ्रीजर में उन्हें सारा की डैड बोडी मिलती है उसी वक्त सीबेस्टियन फैंक के अंदर एक रोड घुसा कर उसी मार देता है जब मैथ्यों उससे बचानी की कोसिस करता है तो वो उसे भी घायल कर देता है और लिंडा और मैथ्यूं दुनों के फ्रीजر में बंद अब फ्रीजर का तेमपेरचर धीरे डाउन होने लगता है लिंडा इसमें लगी काच की विंडो को कुषिश करती है मंगर वो ऐसा करने में नाकामयाब रहती है वहीं पर मैथ्यू काफी झक्मी होता है वो बेहुस हो जाता है दूसरी और सीबेस्टियन एक बॉम बनाता है और उसमें टाइमर सेट करके वहां से निकल जाता है लिंडा फ्रीजर के मैंडोर को खोड़ने की कोसिस करती है और वो इसकाम में काम्याब हो जाती है अब वो मैथ्यो को बाहर निकालती है और उसकी जमी वहां पर लेगी सौवर को स्टार्ट कर देती हैं जिससे सीबेस्टियन दिखाई देने लगता है वो लिंडा पर हमला कर देता है और एटलिस्ट मार नहीं वाला होता है कि पीछी से मैथ्यो उस पर वार कर देता है जिससे वो वहीं पर गिर जाता है अब मैथ्यो लिंडा क पर जाता है जहां पर सीबेश्टियन ने बॉम प्लांट किया था लेकिन उस बॉम को डिफ्यूज नहीं क्या जा सकता इसलिए वो दोनों वहां से भागना बहतर समझते हैं सारे एक्जिट गैट ब्लॉक होता है और इसलिए उन्हें लिप्ट के इमर्जैंसी गेट से भागन पड़ता है तब तक बॉम विफट जाता है और वो दोनों उपर चड़ रहे होता है कि कोई लिंडा का पीर फकड़ लेता है और वो सीबेश्टियन होता है जो कि अवी तक जिंदा है मैथ्यू उससे बचाने की कोसिज करता है मगर तब तक वह लिंडा को लेकर नीची जाती है जहां पर मैथ्यू उससे लेकर बाहर निकल जाता है और इसी के साथ यह मूवी यहीं पर एंड हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको इस मूवी का एक्स्प्लेशन वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरू कर देना बाकि म मैं मिलूँगा आपसे किसी नई दिन नई कहानी के साथ तब तक लिए थैंक यू